हेलो दोस्तों, Smartphonekey चैनल में मैं आपका करता हूं दोस्तों स्वागत। दोस्तों, यदि आप पेंशनर हैं तो आपको जो है Bank Of India का यह pensioner lifecertificateform भरना होता होगा हर साल आपको अपनी पेंशन रिसीव करने के लिए। तो अभी की वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि यह आप Bank Of India का pensioner lifecertificateform आप कैसे भर सकते हैं। तो चलिए बिना देरी करते हुए वीडियो को शुरू करते हैं। जैसा कि आप यहाँ लिखा हुआ पढ़ सकते हैं, pensioner life certificate bank of India. यहाँ जो है पेंशनर को अपना नाम यहाँ लिखना होगा। पेंशनर का जो पीपीओ नंबर है वो यहाँ लिख देना है। फिर यहाँ जो है पेंशनर का जो आधार नंबर है वो यहाँ लिखना होगा। पेंशनर को अपना पैन नंबर यहाँ लिखना होगा। पेंशनर का मोबाइल नंबर क्या है वो यहाँ लिखना होगा। पेंशनर की कोई ईमेल आईडी है तो वो यहाँ लिख देनी होगी। पेंशनर को अपने यहाँ सिग्नेचर यहाँ कर देने हैं। पेंशनर को अपना नाम यहाँ लिखना होगा। पेंशनर का अपना अकाउंट नंबर यहाँ लिख देना है। पेंशनर ने किस क्षेत्र में काम किया है उस हिसाब से यहाँ टिक करना है। वह पेंशन का अमाउंट Bank Of India के जिस भी ब्रांच में रिसीव कर रहा है उस ब्रांच का नेम यहाँ लिख देना है। फिर नीचे आएंगे, यहाँ टिक कर देना है। पेंशनर को अपने यहाँ सिग्नेचर यहाँ कर देने हैं। पेंशनर को यहाँ अपना नाम यहाँ लिख देना है। यहाँ पीपीओ नंबर लिख देना है। आप जिस दिन इस फॉर्म को भरेंगे उस दिन की डेट यहाँ लिख दीजिएगा, यहाँ प्लेस लिख दीजिएगा। फिर आप नीचे आएंगे, यहाँ जो है पेंशनर को अपने सिग्नेचर यहाँ कर देने हैं। पेंशनर को अपना नाम यहाँ लिख देना है। यहाँ पीपीओ नंबर लिख देना है। आप जिस दिन इस फॉर्म को भरेंगे उस दिन की डेट यहाँ लिख दीजिएगा, यहाँ प्लेस लिख दीजिएगा। एक्नॉलेजमेंट ये आपको नहीं भरना है। ये सारी चीज़ें आप भर देंगे तो आपको इस फॉर्म में और कुछ नहीं भरना है। आशा है दोस्तों अभी की वीडियो में मैंने आपको जो भी जानकारी दी है आपको पसंद आई होगी। वीडियो आयो पसंद तो यार लाइक ज़रूर कर देना, दोस्तों के साथ शेयर कर देना इस वीडियो को। और अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है Smartphonekey चैनल को तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा Smartphonekey चैनल को, साथ ही घंटे को भी दबा दीजिएगा आने वाली हर लेटेस्ट वीडियो की जानकारी के लिए। तो अभी की वीडियो में इतना ही। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।